पराक्रम और शौरिय से सिंचित कारगिल की इस मिट्टी को नमन करने का भाव मुझे बार बार अपने वीर बेटे बेटियों के बीच खींच लाता है मेरे लिए तो वर्षों वर्ष से मेरा परिवार आप ही सब है मेरी दिपावली की मिठास आपके बीच बढ़ जाते हैं मेरी दिपावली का प्रकाश आपके बीच है और अगली दिवाली तक मेरा प्रसस्त करता है मेरी दिपावली का उलास आपके पास है मेरी उमंग आपके साथ मेरा सभाग है मुझे बर्षों से दिवाली आपके बीच बॉर्डर पर आकर मनाने का आउसर मिल रहा है एक और देश की संप्रभू सीमा और दूसरी और उसके समर्पित सिपाई एक और मात्र भूमी की ममता मैं मिट्टी और दूसरे दूसरी और उसे चंदन मना कर मात्रे पर लगाने वाले आप सब मेरे वीर जवान साथी जाबाई पनाओ जवान इस से बहतर दिवाली मुझे और कहां नसीव हो सकती है और हम सिविलियन लोगों की दिवाली हमारी आतश बाजी और कहां आपकी आतश बाजी आपके तश बाजी अलग होती है आपके ठमागे भी अलग होते है साथियों शावर्य की अप्रदीम गाथाओं के साथ ही हमारी परंपरा मधूरता और मिठास की भी है इसलिए भारत अपने त्योहारों को प्रेम के साथ मनाता है पूरी दुनिया को उसमें शामिल करके मनाता है आज कारगील की इस विजय भूमी से अब सब जवानों के बीच से मैं सभी देश माश्यों को और पूरे विश्व को दिपावली की हारदी बठाई देता हूँ पाकिस्तान के साथ एक भी लड़ाई ऐसी नहीं हुई है जहां कारगील ने विजय द्वजन फैराया हो आज के वैश्विक परिद्रश्य में प्रकास का ये पर्व पूरे विश्व के लिए शान्ती का पत्प्रदर्शन करे ये भारत की कामना है साथियों दिवाली का अर्थ है आतं के अंत के साथ उत्सव आतं के अंत का उत्सव यही कारगील ने भी किया था कारगील में हमारी सेना ने आतं के फ़न को कुचला था और देश में जीत की ऐसी दिवाली मनी थी ऐसी दिवाली मनी थी कि लोग आज भी याद करते हैं मेरा इस अभागे रहा मैं उस जीत का भी साक्षी बना था और मैंने उस युद्ध को भी करीब से देखा था मैं हमारे दिकारियों का अभारी हूँ कि हाँ आते ही मुझे 23 साल पुरानी मेरी वो तस्वीरे दिखाई जो पल मैं आपके बीच में बिताता था वो पल बड़ी भावुप थी जब मैं वो फोटो देख रहा था और मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ कि आपने मुझे यादों के अंदर दीर जवानों के बीच में बीते हुए मेरे पल को फिर से आपने मुझे याद करा दिया मैं आपका बहुत आभारी हूँ जब हमारे जवान कारगी हुद में दुश्मन को मुह तोड जवाब दे रहे थे तब मुझे उनके बीच आने का सौभाग मिला था देश के एक सामान्य नागरी के रुप में मेरा कर्तब ये पूत मेरा कर्तब ये पत मुझे रण भूमी तक लिया आया था देश ने अपने सैनिकों की सेवा के लिए जो भी थोटी मोटी राहत सामागरी भेजी थी हम उसे लेकर यहां पहुंचे थे हम तो सरफ उससे पुन्य कमा रहे थे क्योंकि देव भक्ति तो करते हैं वो पल देश भक्ति जो में रंगे रंगे से रंगे हुए आपका पूजन का मेरे लिए व पल था उस समय की कितनी ही यादे हैं जो मैं कभी भूल नहीं सकता ऐसा लगता था चारों दिशाओं में विजय का जैगोष है जैगोष है जैगोष है हर मन का अवान था मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित चाहता हूं देश की धरती चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दो तुझे कुछ और भी दो साथियों हम जिस रास्त की आराधना करते हैं हमारा वो भारत केवल एक भावगोलिक बूखन्ड मात्र नहीं है हमारा भारत एक जीवन्त विभूती है एक चिरंतर चेतना है एक अमर अस्तिक्व है जब हम भारत कहते हैं तो सामने स्वास्वत संस्कृति का चित्र उपर आता है जब हम भारत कहते हैं तो सामने विरता की विरासत उठ खड़ी होती है जब हम भारत कहते हैं तो सामने पराक्रम की परिपाटी प्रखर हो उगती है एक ऐसी अजस्त्र धारा है जो एक और गगन चुम्बी हिमालय से प्रश्टूतित होती है तो दूसरी और हिंद महासागर में समाहित होती है अतीत में असीम लप्टे उठी विश्व की कितनी ही लहल हाती सब बताएं रेगिस्तान सी विरान हो गई लेकिन भारत के अस्तित्व की ये सांस्कृतिक धारा आज भी अविरल है अमर है और मेरे जवानों एक राष्ट कब अमर होता है राष्ट तब अमर होता है जब उसकी सम्तानों को उसके वीर बेटे बेटियों को अपने सामर्थ पर अपने संसाधनों पर परम विश्वास होता है राष्ट तब अमर होता है जब उसके सैनिकों के शीष हिमाले के सिर्ष सिखरों की तरा उतंग होते हैं एक राष्ट तब अमर होता है जब उसके संथानों के बारे में कहां जा सके कि चलंतू गिरियह कामम युगांत पवनाहता कुछे रपी कुछे रपी न चलत्तेव धिरानाम निश्चलाम बना यानि प्रले काल के तुफानों से विशाव परवद भले ही क्यों न उखड जाए लेकिन आप जैसे धीरों और वीरों के मन अडिग अटल और निश्चल होते हैं इसलिए आपकी बुजाओं को आपकी बुजाओं का सामर्थ हिमाले की दुरु उचाईयों को नापता है आपका मनस्वी मन मरुज थलों की मुस्किलों का सभलता से मुकाबला करता है आपके असिम शौर्य के आगे अनंत आकास और असिमित समंदर गुटने टेकते हैं कारगिल का कुरुक्षेत्र भारतिये सेना के इस पराक्रम का गुलन गवा बन चुका है यह द्रास यह बटालेक और यह टाइगर हील यह गवा हैं कि पहाडों की उचायों पर बैठा दुश्मन भी भारतिये सेना के गगन चुम्बी साहस और शोर्य के आगे कैसे बोना बन जाता है जिस देश के सहनुकों का शोर्य इतना अनंत हो उस राष्ट का स्तित्व अमर और अटल ही होता है साथियों आप सभी सीमा के पहरी देश की रक्षा के मजबुत स्तंब है आप है तभी देश के भीतर देशवासी चैन से रहते हैं निश्चिंत रहते हैं लेकिन यह हर भारतवासी के लिए खुशी की बात है कि देश के सुरक्षा कवज को संपूनता देने के लिए हर भारतवासी पूरी शक्ति लगा रहा है देश सुरक्षित तभी होता है जब बौडर सुरक्षित हो अर्थ दवस्ता ससकत हो और समाज आत्मविश्वास से भरावो आप भी बौडर पर आज देश की ताकत की खबरे सुनते हैं तो आपका होसला दोगुना हो जाता होगा दब देश के लोग स्वच्षता के मिशन से जुड़ते हैं गरीप से गरीप को भी अपना पक्का घर पीने का पानी बिजली गैस जैसी सुविधाएं रिकॉर्ड समय पर मिलती हैं तब हर जवान को भी खर्व होता है दूर कहीं उसके घर में उसके गाउं में उसके शहर में सुविधाएं पहुंचती है तो सीमा पर उसका सीना भी तन जाता है उसे अच्छा लगता है जब वो देखता है कि कनेक्टिविटी अच्छी हो रही है तो उसका घर पर बात करना भी आसान होता है और छुट्टी पर घर पहुंचना भी आसान बन जाता है साथियों मुझे पता है जब साथ आठ साल के भीतर ही है देश की अर्थ बवस्ता दस्वे नंबर से पांच नंबर पर पहुंची है तो आपका भी माथा गर्व से उचा होता है जब एक तरफ आप जैसे हुआ सीमा को समालते हैं और दूसरी तरफ आपके ही हुआ साथी असी हजार से अधिक स्टार्ट अप बना देते हैं नएने इनोवेशन करते हैं तो आपकी खुशी भी बढ़ जाती है दो दिन पहले ही इसरों ने ब्राड बेंड इंटरनेट का विस्तार करने वाले 36 सेटलाइट तीन दजन एक साथ लाँच कर एक नया रिकॉर्ड बनाया है अभी दो दिन पहले अंतरिक्ष में भारत जब अपना सिक्का जमाता है तो कौन मेरा वीज जमान होगा जिसकी चाती चौडी न होती हो कुछ माहिने पहले जब उक्रेन में लड़ाई छिडी तो हमारा प्यारा तिरंगा कैसे वहां फसे भार्प्यों का सुरुक्षा कवच बना यह हम सभी ने देखा दुनिया में आज जिस प्रकार भारत का मान बड़ा है सम्मान बड़ा है विश्व पटल पर बढ़ती भारत की भुविका आज सब के सामने है साथियों आज यह सब कुछ इसलिए हो पा रहा है क्योंकि भारत अपने बाहरी और भीतरी दोनों दुश्वनों के विरुद सभलता के साथ मोर्चा ले रहा है आप सीमा पर कवच बन कर खड़े हैं तो देश के भीतर भी देश के दुश्माओं के घलाप सक्त से सक्त कारवाई हो रही है आतंगवाद की नक्सलवाद की अतिवाद की जो भी जड़े बीते दसकों में पनपी थी उसको उखाडने का सफल प्रयास देश निरंतर कर रहा है कभी नक्सलवाद ने देश के बहुत बड़े हिस्सों को चपेड में ले लिया था लेकिन आज वो दाइरा लगातार सिमट रहा है आज देश ब्रस्टा चार के खिलाप भी निरनायक युद्ध लड़ रहा है ब्रस्टा चारी चाहे कितना भी ताकतवर क्यों नहों कितना ही ताकतवर क्यों नहों अब वो बचे नहीं सकता और बचे का भी नहीं कुशासन ने लंबे समय तक देश के सामर्थतों सीमीत रखा हमारे विकास के रास्ते में रोडे अटकाएं आज सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ हम उन सभी परानी कम्योंकों तेजी से दूर कर रहे हैं राज्ट लहित में आज बड़े से बड़े निर्णे तेजी से कीये जाते हैं तेजी से लागो किये जाते हैं साथियों तेजी से बदलते हुए समय में टेक्नोलोजी के इस दौर में भविष्य के युद्धों का स्वरूप भी बदलने जा रहा है नए दौर में से नई चनौतियां नए तौर तरीकों और राश रक्षा के बदलती जरुत्तों के हिसाब से आज हम देश की सन्य ताकात को तैयार कर रहे हैं सेना में बड़े रिफॉर्म्स बड़े सुधार की जो जरुरत दसकों से मैसूस की जा रही है वो आज जमीन पर उतर रही है हमारी सेनाओं में बहतर तानमेल हो हम हर चनौति के विरुत तेजी से त्वरित कारवाई कर सके इसके लिए हर सम्मख कदम उठाए जा रहा है इसके लिए सीडियेस जैसे सौंस्तान का निर्मान किया गया है सीमा पर आधुनिक इंट्रास्टेक्टर का नेट्वर्क तैयार किया जा रहा है ताकि आप जैसे हमारे साथियों को अपना कर्तव में निभाने में अधिक सुविधाफ हो आज देश में अनेग सैनिक स्कूल खोले जा रहे है सैनिक स्कूलों में सैन ट्रेनिंग संस्तानों को बेटिवों के लिए खोल दिया गया है और मिज़े गर्भ मैं बहुत सारी बेटिवों को मेरे साथ देख रहा हूं भारत की सेना में बेटियों के आने से हमारी ताकत में बृद्धी होने वाली है ये विश्वात रखिये हैं हमारा सामर्द बढ़ने वाला है साथियों देश की सुरक्षा का सबसे महत्व को पहलू है आत्म निर्भर भारत भारतिये सेनाओं के पास आदुनीग स्वदेशी हत्यार विदेशी हत्यारों पर विदेशी सिस्टिम पर हमारी निर्भरता कम चे कम हो इसके लिए तीनों सेनाओं ने आत्म निर्भरता का संकल्प लिया है मैं प्रसुंसा करता हूँ अपने तीनों सेनाओं के जिनोंने ये तै किया है कि चार सो के से भी अधीक रक्षा साजो सामान अब विदेशों से नहीं खरिज दे जाएंगे अब ये चार सो हत्यार भारत में ही बनेंगे चार सो प्रकार के भारत का सामर्त बढ़ाएंगे इसका एक और सबसे बड़ा लाब होगा जब भारत का जवान अपने देश में बने हत्यारों से लड़ेगा तो उसका विश्वास चरम पर होगा उसके हमले में दुश्मन के लिए सर्प्राइज एलिमेंट भी होगा और दुश्मन का मनोबल कुचलने का साहज भी होगा और मुझे खुशी है कि आज एक तरफ अगर हमारी सेना और हमारी सेना ज्यादा से ज्यादा मेडी इंडिया हत्यार अपना रही है तो वही सामान्य भारतिय भी लोकल के लिए वोकल हो रहा है और लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए सपने देख करके समय लगा रहा है साथियों आज ब्रह्मोस सुपर्सोनिक मिसाइल से लेकर प्रचनल लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर्स और तेजर्स फाइटर्स जैड्स तक यह रक्षा साजो सामान भारत की शक्ति का परियाय बन रहे है आज भारत के पास विशाल समंदर में विपलवी विक्रांत है युद्ध गहराईयों में हुआ तो अरी का अन्त अरियंत है भारत के पास प्रुत्वी है आकाश है अगर विनास का तांडव है तो शीव का त्रिशूल है पिना का है कितना भी बड़ा कुरक्षेत्र होगा लक्ष भारत का अर्जुन भेदेगा आज भारत अपनी सेना की जुरुत तो पूरी कर ही रहा है बलकि रक्षा उपकरोनों का एक बड़ा निर्या तक भी बन रहा है आज भारत अपने मिसाइल डिपेंज सिस्टिम को सजक्त कर रहा है वहीं दूसरी तरफ ड्रोन जैसी आदुनिक और प्रभावी तक्रीक पर भी तेजी से काम कर रहा है भाई और बैनों हम उस परंपरा को मानने वाले हैं जहां युद्ध को हमने युद्ध को कभी पहला विकल्प नहीं माना है हमेशा यह हमारा वीर्ता का भी कारण है हमारे संस्कार का भी कारण है कि हमने युद्ध को हमेशा अंतिम विकल्प माना है युद्ध लंका में हुआ हो या फिर कुरुख्षेतर में अंत तक उसको तालने की हर संभव कोशिश हुई है इसलिए हम विश्व सांती के पक्षदर है हम युद्ध के विरोधी हैं लेकिन शांती भी बिना सामर्थ के संभव नहीं होती हमारी सेनाओं के पास सामर्थ भी है रणनीती भी है अगर कोई हमारी तरफ नजर उठा कर देखेगा तो हमारी तीनों सेनाएं दुश्मन को उसी की भाषा में मुतोर जवाब देना भी जानती है साथियों देश के सामने हमारी सेनाओं के सामने एक और सोच अब रोध बनकर खड़ी थी यह सोच है गुलामी की मानसिक्ता और देश इस मानसिक्ता से भी छुटकारा पा रहा है लंबे समय तक देश की राजजानी में राजपत गुलामी का इक प्रतीत था आज वो कर्तव्यपत बनकर नए भारत के नए विश्वास को बढ़ावा दे रहा है इंडिया गेट के पास जहां कभी गुलामी का प्रतीत था वहां आज नेता जी सुभाज चंद्रबोश की भग्व्य प्रतित विशाल प्रतिवा हमारे मार्ग दिखा रही है हमारा मार्ग दर्शन करें नेशनल वार मेमोरियल हो राष्ट्रिय पुलिस मार्ग हो राष्ट्र रक्षा के लिए कुछ भी करगुजरने की प्रेणा देने वाले ये तीर्थ भी नए भारत की पहचान है कुछ समय पहले ही देश्ट ने गुलामी के प्रतीक से भारतिय नव सेना को भी मुक्त किया है नव सेना के द्वच से अब वीर सिवाजी की नव सेना के शवर्य की प्रेणना जुड़ गई है साथियों आज पूरे विश्व की नजर भारत पर है भारत के बढ़ते सामर्थ पर हैं जब भारत की ताकत बढ़ती है तो शांती की उमीद भी बढ़ती है जब भारत की ताकत बढ़ती है तो सम्रुद्ध की संभावना बढ़ती है जब भारत की ताकत बढ़ती है तो विश्व में एक संतुलन आता है आजहादी का यह मृत्काल भारत की इसी ताकत का इसी सामर्थ का साक्षाद साक्षी बनने वाला है इसमें आपकी भूमी का आप सब वीर जमानों की भूमी का बहुत बड़ी भूमी का है क्योंकि आप भारत की गवर्व की शान है तंतिरंगा मनतिरंगा तंतिरंगा मनतिरंगा चाहति रंगा रहति रंगा विजय का विश्वाज गरत्ता सीमा से भी सीमा से भी सीना चोड़ा सपनों में संकल्प सोहाता कदम कदम पर दम दिखाता भारत की गवर्व की शान तुम्हें देख रहा हर भारतिय गर्व से भर जाता है बीर गाथा गर गर गुंजे नर नारी सब सीश नवाएं सागर से गहरास ने हमारा अपने भी हैं और सपने भी हैं जवानों को अपने लोग भी तो होते हैं आपका भी परिवार होता है आपके सपने भी हैं फिर भी अपने भी हैं और सपने भी हैं देश हित सब क्या सबर पित देश हित सब क्या सबर पित अब देश के दुश्मन जान गए हैं अब देश के दुश्मन जान गए हैं लोहा तेरा मान गए है भारत के गौरव की शान तुम्हें देख तुम्हें देख हर भारतिय गर्व से भर जाता है गर्व से भर जाता है प्रेम की बात चले तो शागर शांत हो तुम्हें पर देश पर नजर उठी तो फिर बीर बज्र विक्रांत हो तुम्हें एक निडर एक निडर अगनी एक आग हो तुम्हें निर्भय प्रचंड और नाग हो तुम्हें अर्जुन पृत्वी अरिहंत हो तुम्हर अंतिकार का अंत हो तुम्हें अश्यidée करते हो तुम्हें अश्या करते हो वहां देश दन्य हो जाता है वहां देश धन्य हो जाता है भारत के गवरों की शान तुम्हें देख हरभारतिय गर्व से भर जाता है स्वाभिमान से खड़ा हुआ मस्तक हो तुम आसमा में तेजस की हुंकार हो तुम दुष्मन की आँख में आँख डाल के जो बोले ब्रमोस की अजय ललकार हो तुम ब्रमोस की अजय ललकार हो तुम है रुणी तुमारे हर पल हम यह सत्य देश दोराता है यह सत्य देश दोराता है भारत के गवरों की शान भारत के गवरों की शान तुम्हें देख हर भारतिय तुम्हें देख हर भारतिय गर्वस से भर जाता है एक बार फिर आप सभी को अर्ध करगिल के वीरों की एतिर्थ भूमी के हिमाले की गोच से मैं देश और दुनिया में बसे हुए सब भारतियों को मेरे वीर जवानों की तरफ से मेरी तरफ से दिपावली की अनेक अनेक शुक्ता उनाए देता हूँ मेरे साथ पुरी ताकत से भोलिये पूरे हिमाले में से कुण जानी चाहिए भारत माथा की बारत माथा की बंदे बंदे बंदे! बंदे! बंदे!